आज प्रस्तुत है एक बहुत ही शिक्षाप्रद कहानी, चिड़िया का ज्ञान। ज्ञानी चिड़िया की कहानी एक हिंदी कहानी है जो चिड़िया चार ज्ञान की बातें बताती है। कहानी इस प्रकार है। एक राजा था और राजा के पास बहुत सुंदर सा, बहुत बड़ा सारा एक आलीशान महल था और उस महल के अंदर एक सुंदर सा बड़ा सा बगीचा था। उस बगीचे के अंदर बहुत सुंदर सुंदर खूबसूरत से पेड़ थे और उनमें एक अंगूर का पेड़ भी था। एक बहुत ही सुंदर चिड़िया रोज़ उस बगीचे में आती थी और रोज़ बगीचे में आती, उड़ती और अंगूर खाती थी। लेकिन दिक्कत तो यह थी कि वह चिड़िया मीठे मीठे अंगूर तो खा जाती थी और खट्टे खट्टे अंगूर नीचे गिरा देती थी। यह सिलसिला काफ़ी दिनों तक चलता रहा, लेकिन इस दृश्य को बगीचे का माली रोज़ाना देखता था। उसने उस चिड़िया को सबक सिखाने के लिए बहुत प्रयास किए, लेकिन वह हर प्रयास में विफल रहा, क्योंकि चिड़िया बहुत ही ज़्यादा समझदार और चालाक थी। आखिरकार चिड़िया ने परेशान होकर बगीचे का माली राजा के पास गया और राजा को बोला, महामहिम, एक निवेदन है, हमारे बगीचे में जो अंगूर की बेल लगी है उसे बहुत खतरा है। राजा को सारी बात माली ने बता दी। राजा ने कहा, ठीक है, इस काम को मैं स्वयं करूँगा। अब राजा पूरे ध्यान से चिड़िया का इंतज़ार किया। चिड़िया को बहुत ध्यान से देख रहा था और मौका मिलते ही राजा ने चिड़िया को पकड़ लिया। अब चिड़िया बहुत समझदार थी। चिड़िया अपनी समझदारी दिखाते हुए बोली, उसने राजा से कहा कि राजा साहब, आप मुझे छोड़ दीजिए, मैं आपको चार ज्ञान की बातें बता सकती हूँ, यदि आप मुझे छोड़ दें तो। राजा ने बोला, ठीक है, चलो बताओ। अब चिड़िया बताने लगती है। पहली बात कि हाथ आए शत्रु को कभी भी छोड़ना नहीं चाहिए। दूसरी बात बताती है, अनजान की बात पर कभी विश्वास नहीं करना चाहिए। तीसरा, जो हो गया उस पर पश्चाताप कभी नहीं करना चाहिए। और चौथी और आखिरी बात बताने से पहले राजा को बोली कि राजा साहब, मेरा दम घुट रहा है, आप मुझे ढीला छोड़ दें, मैं आपको बताती हूँ। और चिड़िया उड़ गई और बोली, मेरे पेट में दो हीरे हैं। राजा को पश्चाताप होने लगा। राजा गुस्से में हो गया। उसने राजा को बोला कि मैंने आपको कहा था कि हाथ आए शत्रु को कभी नहीं छोड़ना चाहिए, फिर भी आपने मुझे छोड़ दिया।
मैंने आपको कहा था कि अनजान की बातों पर कभी विश्वास नहीं करना चाहिए, लेकिन आपने मेरा विश्वास किया और कि मेरे पेट में दो हीरे हैं जो कि संभव ही नहीं है, और जो हुआ उस पर ज़्यादा नहीं सोचना चाहिए, लेकिन आप फिर भी अभी तक सोच रहे हैं। आखिरकार राजा को ज्ञान की चार बातें समझ में आ ही गई और वह चिड़िया की बातों से बहुत प्रसन्न हुआ और सीख भी ली उसने। दोस्तों, आपको यह कहानी कैसी लगी? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और चैनल को भी सब्सक्राइब करें, बेल बटन भी प्रेस कर दें। आपका सहयोग हमारे लिए अमूल्य है। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।